तो आज का हमारा टॉपिक है Wuchereria bancrofti, हम इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, क्लियर। और ये क्या कॉज करता है, तो हाथी पाँव रोग सुना है, ये वो करता है, मतलब इसके वजह से हाथी पाँव रोग होता है, ठीक है। तो ये कहाँ रहता है, ये जो पैरासाइट है ये आपकी बॉडी में कहाँ रहेगा जनरली, तो इसका जो अडल्ट वर्म होता है यानी कि हैबिटाट इसका कहाँ होगा, यानी कि आवास, ठीक है। तो अडल्ट वर्म का तो होगा लिम्फेटिक सिस्टम, यानी कि लिम्फ नोड और लिम्फ वेसल। लिम्फेटिक सिस्टम लसिका तंत्र, तुम्हारे बॉडी में जो लसिका तंत्र होता है उसको लिम्फेटिक सिस्टम कहते हैं, वहाँ पे इसका अडल्ट वर्म रहता है। अब इसका माइक्रोफिलेरी यानी लार्वा कहाँ रहेगा, माइक्रोफिलेरी लार्वा या फाइलेरी फॉर्म लार्वा कहाँ रहता है, तो वो आ, मिलता है फाउंड इन ब्लड, ठीक है, क्लियर। यानी कि ये जो Wuchereria bancrofti है उसका जो बड़ा अडल्ट वर्म है यानी कि यंग साइज, यानी कि तुम समझ लो कि एक तुम बच्चे थे और एक तुम बड़े हो, तो बड़े वाली जो साइज है वो तो लिम्फेटिक सिस्टम में रहेगी यानी लसिका तंत्र में, ठीक है। और जो छोटा मतलब एम्ब्रियो साइज, जब तुम अपनी मम्मी के पेट में होते हो तो एम्ब्रियो साइज होता है ना, तो वही एम्ब्रियो साइज जो माइक्रोफिलेरी लार्वा है वो कहाँ मिलेगा, आपके ब्लड में मिलेगा, क्लियर। अब अपन इसकी मॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे। मॉर्फोलॉजी में फर्स्ट अपन अडल्ट वर्म के बारे में पढ़ेंगे। तो अडल्ट वर्म दिखता कैसा है, लॉन्ग होता है, लंबा होता है, ठीक है, क्रीमी वाइट कलर का होगा, क्लियर, और thread like filiform with tapering ends, ठीक है, क्लियर। यानी कि लॉन्ग होगा, लंबा, क्रीमी वाइट यानी क्रीमी वाइट कलर का दिखेगा। थ्रेड यानी धागा जो होता है, फिल लाइक फिलीफॉर्म, महीन धागा होता है ना, एकदम पतला बारीक सा धागा वैसा, ठीक है। और टेपरिंग एंड मतलब उनके जो एंड होंगे वो नुकीले होंगे, क्लियर। अब साइज में कैसे होंगे, तो जो मेल होगा वो होगा फोर सेंटीमीटर का और point one M M thick होगा, और जो फीमेल होगी वो सिक्स टू टेन सेंटीमीटर की होगी और point two to point three M M sorry point three M M thick होगी, ठीक है, क्लियर। यानी कि जो मेल होगा, मेल वर्म, वो तो चार सेंटीमीटर का होगा और ए point M M one M M thick होगा, मोटा होगा, ठीक है, क्लियर। और फीमेल जो होगी छः से चार दस सेंटीमीटर जो होगी वो लंबी होगी और पॉइंट टू से पॉइंट थ्री, हाँ। और जो इसका जो मेल वर्म होता है वो स्मॉल होता है फीमेल के कंपैरिजन में, तो male worm are smaller smaller than female, clear. यानी कि मेल छोटा होगा और फीमेल लंबी होगी, क्लियर। उसके अलावा जो मेल होगा वो दो स्पाइकल्स कंटेन करेगा, जैसे मेल फीमेल क्या अपन में टेस्टिकल्स होते हैं मेल्स में और इनमें स्पाइकल्स होते हैं, ठीक है, क्लियर। तो मेल कंटेन टू स्पाइकल्स और फीमेल वीवीपेरस होती है, यानी कि अपने ही जैसे ऑर्गेनिज्म को जन्म देती है। अंडे को जो जन्म देता है, जो अंडे देता है उसको बोलते हैं ओवीपेरस, और जो अपने ही जैसे जीव को जन्म देता है, जैसे हम ह्यूमन विवीपेरस है, जैसे ये भी विवीपेरस है, क्लियर। तो female is viviparous, they discharge embryo, ठीक है, क्लियर। कोई डाउट? सब समझ में आ रहा है?
तो जो microfilaria और फिलेरिफॉर्म लार्वा होता है वो होता है इन्फेक्टिव स्टेज, ठीक है। ये क्लियर है? ये आप में डिजीज कॉज करता है, पहले आपकी बॉडी में ये आएगा, ठीक है, क्लियर? क्लीन हटा दो। अब अपन इसके माइक्रोफिलेरिफॉर्म लार्वा के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट अपन पढ़ रहे हैं सेकेंड माइक्री माइक्रोफिलेरी के बारे में। तो ये एक डायग्नोस्टिक स्टेज होती है जो ब्लड में अपन फाउंड कर सकते हैं, मतलब अपन को ब्लड में ये मिल जाएगी, ठीक है, जिसे अपन ये बता सकते हैं कि इन्फेक्शन हुआ है, ठीक है। तो it is diagnostic stage found in blood. अब ये कैसी दिखती है? तो ये होती है कलरलेस और हाइलिन शीट कवर होती है, कवर्ड बाय, ठीक है, कुछ इस तरीके से दिखती है।
ये ऊपर से हटा रही हूँ।
ठीक है, कुछ इस तरीके से ये दिखता है माइक्रोफिलेरी लार्वा। ठीक है, एकदम कलरलेस होगा, कलर इसमें बिल्कुल नहीं होगा। ठीक है, पानी होता है ना वैसा। ठीक है, ये इसके अंदर ये लार्वा है, ये जो कंटेन कर रहा है ना ऊपर लेयर, ये हाइलिन शीट है, यानी एक पतली सी एक कवर, थिन कवर होगा, उससे प्लास्टिक का कवर देखा है वैसे एक कवर होगा। ठीक है, क्लियर। और नर्व पोर्स, तो नर्वस सिस्टम होता है अपने में, जैसे इनमें नर्व पोर्स होता है, एक्सक्रीटिव पोर यानी कि एक्सक्रीशन का काम करेगा। क्लियर। और जेनाइटल पोर्स होते हैं जिससे जेनिट रिप्रोडक्शन परफॉर्म करता है। क्लियर, कोई डाउट? ठीक है, अब ये इसकी साइज कितनी होगी, तो लेंथ में ये होता है two forty to three hundred micron, width wise यानी थिक कितना होगा, तो ये होता है सेवन टू टेन माइक्रोन। और ये कंटेन करता है nuclei and somatic cells. Clear.
कोई डाउट? समझाऊं वापस? ये बीच वाला जो है ना वो लार्वा है, और एकदम प्लास्टिक कवर होता है ना वैसे उस पर एक हाइलिन शीट होती है, क्योंकि ये दिखता पानी जैसा है ना इसलिए, ठीक है। इसमें एक्सक्रीटरी पोर होता है जो एक्सक्रीशन का काम करता है, नर्व्स होती है जो एकदम सेंसेशन के लिए काम आती है, ठीक है, क्लियर। जेनाइटल पोर होते हैं जो रिप्रोडक्शन के काम आते हैं, क्लियर। और उसके अलावा इसकी लेंथ बता रखी है, और दूसरा ये मिलेगा कहाँ पर, और विड्थ, क्लियर। अब अपन इसकी लाइफ साइकिल पढ़ेंगे, क्लियर। Next life cycle. तो सबसे पहले आपको इनको पता होना चाहिए डेफिनेटिव होस्ट कौन है, यानी कि जिसमें अडल्ट वर्म रहेगा और सेक्सुअली रेप्लिकेट होगा, क्लियर। तो इसका डेफिनेटिव होस्ट होता है मैन, यानी कि मैन में रहेगा अडल्ट वर्म और वहाँ सेक्सुअली रेप्लिकेट करेगा। अब इंटरमीडिएट इंटरमीडिएट होस्ट कौन होता है, जहाँ पर लार्वल स्टेज रहती है और एसेक्सुअली रेप्लिकेट करती है, ठीक है, अलैंगिक जनन करती है। तो ये होता है मॉस्किटो, और कौन सा, तो क्यूलेक्स एंड एडिस, ठीक है, क्लियर। इन्फेक्टिव स्टेज क्या होती है, थर्ड स्टेज ऑफ लार्वा, ठीक है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या होगा, यानी कि होगी कैसे? मॉस्किटो बाइट से, ठीक है। यानी कि मॉस्किटो काटेगा, जैसे मलेरिया हो रहा था वैसे ही ये भी होगा। क्लियर? और कौन से मॉस्किटो से? तो क्यूलेक्स और एडिस। क्लियर? हटा दो। अब third stage of larva in skin या penetrated skin by mosquito bite. जैसे ही मॉस्किटो ने बाइट किया उसके सलाइवरी ग्लैंड में प्रेजेंट थी, ठीक है, उसने बाइट किया और ये आपकी बॉडी में आई, डिपॉजिट हुई, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होगा, ये जो लार्वा है ये लिम्फेटिक सिस्टम में जाएगा, ठीक है, और वहाँ पे अडल्ट वर्म में चेंज होगा, यानी कि जो लार्वल स्टेज है वो अडल्ट वर्म में चेंज होगी इन लिम्फेटिक सिस्टम, यानी कि लसिका तंत्र में। क्लियर? तो reaches in lymphatic system and develop in adult worm, ठीक है। अब अडल्ट वर्म कहाँ है? आपके लिम्फेटिक सिस्टम में है, तो adult worm in your lymphatic system.
क्लियर, यानी कि लसिका तंत्र में। क्लियर। फिर वहां पर क्या होगा, जो फीमेल होगी वो रिलीज करेगी माइक्रोफिलेरी को, ठीक है, यानी लार्वा को रिलीज करेगी, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा और फिर वो लार्वा को रिलीज करेगी। तो फीमेल रिलीज माइक्रोफिलेरी, ठीक है। अब microfilariae present in blood, mosquito takes microfilariae during blood meal, यानी कि जब मख मच्छर, एक सेकेंड, मच्छर खून चूसने आएगा तो उसके साथ खून के साथ साथ माइक्रोफिलेरिया ले जाएगा। क्लियर। अब अब फर्स्ट स्टेज ऑफ लार्वा जो प्रेजेंट होगा वो कहाँ पे होगा, first stage of larva present in mosquito, ठीक है। फिर वो सेकंड स्टेज में कन्वर्ट होगा तीन से सात दिन में, और फाइनली वो कन्वर्ट होगा थर्ड स्टेज ऑफ लार्वा में। यानी कि यहाँ से यहाँ तक की साइकिल तो किस में चलेगी, मॉस्किटो में, और ये साइकिल मैन में। समझ आया? समझो।
आगे समझ, जैसे third stage of larva mosquito के बाइट में प्रेजेंट है, उसने काटा, अपनी स्किन पे आया, तो उसने काटा तो कट लगा अपनी स्किन पे, तो अपनी स्किन के अंदर ब्लड स्ट्रीम में गया, ब्लड स्ट्रीम से वो कहाँ जाता है सबसे पहले लिम्फेटिक सिस्टम में, यानी कि लसिका तंत्र में, वहाँ गया, वहाँ पे वो अडल्ट वर्म में कन्वर्ट हुआ। ठीक है, अडल्ट वर्म बाद में रेप्लिकेशन करेंगे और फीमेल क्या रिलीज करती है, माइक्रोफिलेरी। ठीक है, माइक्रोफिलेरी रिलीज रिलीज किया, वो माइक्रोफिलेरी कहाँ आएगा, ब्लड में, और जब वापस मच्छर काटेगा तो वो खून तो लेके जाता है ना, तो उस खून में क्या प्रेजेंट होगा, और वो कहाँ जाएगा, मच्छर में। मच्छर में वो फर्स्ट स्टेज ऑफ लार्वा में कन्वर्ट हो गया, और फर्स्ट स्टेज ऑफ लार्वा दो से तीन से सात दिन में second of stage of larva में कन्वर्ट हो जाता है, और फिर वो थर्ड स्टेज ऑफ लार्वा में कन्वर्ट हो जाता है। क्लियर, समझ आ गया? नहीं समझ आया तो बोल सकते हो,
मैम बोल मैम बोल देता।
हाँ दस बार समझाऊंगी बट समझ आना चाहिए। ठीक है, अब इसको हटा दूं। Next pathogenesis. तो ये जो डिजीज कॉज करता है उसका नाम, उसको बोलते हैं फाइलेरियासिस या फिर elephantiasis, और हिंदी में क्या बोलेंगे, हाथी पाव रोग। क्लियर। इसका इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है, पहले बताओ इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है। इंक्यूबेशन पीरियड जिस दिन इन्फेक्शन हुआ उससे फर्स्ट सिम्टम जो आएगा उसके बीच का जो पीरियड होगा वो उसको कहेंगे इंक्यूबेशन पीरियड। ठीक है, क्लियर। ये होता है एट टू सिक्सटीन मंथ। ठीक है, अब ये दो टाइप के फाइलेरियासिस कॉज करता है, एक क्लासिकल और एक occult. Classical filariasis adult worm से होगा और ऑक्यूल्ट फाइलेरियासिस माइक्रोफिलेरी यानी कि लार्वल स्टेज से होगा। क्लियर। तो फर्स्ट अपन पढ़ेंगे क्लासिकल फाइलेरियासिस। तो caused by caused by adult worm.
ठीक है, फिर अडल्ट वर्म कहाँ होता है? अपने लिम्फेटिक सिस्टम में होता है। तो ये किसको इन्फेक्ट करेगा? Infection cause in lymph nodes and lymph vessel. ठीक है, क्या कॉज करेगा? और लिम्फेजेनाइटिस, यानी कि लिम्फेटिक सिस्टम का इन्फ्लामेशन। ठीक है, दूसरा हाइड्रोसिल, थर्ड काइलूरिया। हाइड्रोसिल यानी आपके टेस्टिकल्स में फ्लूइड भर जाएगा और स्वेलिंग आ जाएगी, उसको बोलते हैं हाइड्रोसिल। काइलूरिया यानी कि जो आपका यूरिन होगा वो मिल्की वाइट कलर का होगा। क्यों? क्योंकि लिम्फेटिक सिस्टम, लसिका तंत्र का जो डिस्चार्ज होता है वो वाइट कलर का होता है, मिल्की वाइट कलर का, तो ये इसका डिस्चार्ज किडनी में होने लग जाएगा। तो जब किडनी से यूरिन पास होता है उसकी वजह से इसका कलर कैसा होगा? मिल्की वाइट कलर का। क्लियर? सेकेंड ऑक्यूल्ट फाइलेरियासिस, तो ये किसकी वजह से होगा? microfilaria की वजह से। ठीक है, तो कॉज्ड बाय microfilaria. क्लियर? अब ये एक टाइप की हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन है। ठीक है, दूसरा इसमें देखने को मिलता है इओसिनोफिलिया, यानी कि इओसिनोफिल का काउंट बढ़ जाएगा। ठीक है, उसके अलावा आपको देखने को मिलता है ग्लोमेरुलस नेफ्राइटिस।
उसके अलावा आर्थराइटिस, आर्थराइटिस जानते हो ना? आर्थराइटिस नहीं पता? घुटनों में दर्द होता है, नी जॉइंट के पेन को आर्थराइटिस कहते हैं, ठीक है। जॉइंट्स में यूरिक एसिड का डिपोजिशन हो जाता है। तो ये जो सिम्टम्स आते हैं ये माइक्रोफिलैरी के कॉज करने की वजह से होता है, उसको बोलते हैं ऑक्यूल्ट फाइलेरिसिस। क्लियर? ये इसकी पैथोजेनेसिस है। दो डिजीज होती है, क्लासिकल और ऑक्यूल्ट। क्लासिकल अडल्ट वर्म की वजह से होगी, कहाँ होगी? लिम्फेटिक सिस्टम में होगी, ठीक है। और ये जो ऑक्यूल्ट है ये ब्लड में पाया जाता है ना, तो ब्लड के रिलेटेड डिजीज कॉज करेगा, तो यूसिनोफिल का काउंट बढ़ जाएगा, आर्थराइटिस हो जाएगा और ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस नेफ्राटाइट नेफ्राइटिस हो जाएगा, ठीक है। क्लियर? समझ में आया? क्लियर है ना? अब इसकी एल डी पढ़ते हैं। तो सबसे अपन पहले इसकी अपन डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी करेंगे और ब्लड में करते हैं, या फिर किस में कर सकते हैं, हाइड्रोसिल फ्लूइड में, या फिर काइलूरी मिल्की वाइट यूरिन लिख दो, ठीक है। क्लियर? क्या करेंगे जनरली जो स्लाइड बनाते हैं, स्लाइड बनाएंगे, थिक स्मीयर बनाएंगे और अपन क्या देखेंगे इसमें न्यूक्लियस और हाइलिन शीट देखेंगे, जो माइक्रोफिलैरी होगा ना उसका, ठीक है। क्लियर? तो सीन माइक्रोफिलैरीज hyaline sheath and nucleus. ठीक है, एक इनडायरेक्ट डेमोन्स्ट्रेशन भी करते हैं, उसमें करते हैं not concentration technique. Concentration technique क्या करेंगे, one M L of of anticoagulated blood plus nine M L formalin. ठीक है, फिर उसको क्या करेंगे, सेंट्रीफ्यूज और प्रिपेयर स्मेयर। ठीक है, उसके बाद स्मेयर प्रिपेयर करने के बाद अपन स्टेन करेंगे उसको, तो जनरली जिम्सा स्टेन कर सकते हैं। तो उसमें न्यूक्लियस तो आपका दिखेगा वॉयलेट कलर का एंड और एम्ब्रियो दिखेगा पिंक कलर कलर का। ठीक है, दूसरा इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात होती है कि आपको सैंपल कब कलेक्ट करना है, तो इसका सैंपल कलेक्शन का टाइम होता है ten P M to two A M.
ठीक है, यानी रात को दस बजे से दो बजे तक, ठीक है। इसमें आपको सैंपल कलेक्ट करना है। तो इसमें दो चीज़ें करते हैं, एक तो डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी, ठीक है, जनरली अपन क्या लेंगे, सैंपल लेंगे और उसकी स्मेयर बनाएंगे, उसमें देखेंगे तो उसमें क्या दिखाई देगा, माइक्रोफिलेरी और उसकी हाइलिन शीथ और न्यूक्लियस, ठीक है। उसके बाद इनडायरेक्ट माइक्रोस्कोपी करेंगे तो उसमें अपन not concentration technique use करते हैं, जिसमें one M L anticoagulate blood लेंगे और नाइन एम एल फॉर्मेलिन लेंगे, फिर उसको अपन सेंट्रीफ्यूज करेंगे एक मिनट के लिए, तो सेंट्रीफ्यूज फॉर वन मिनट।